अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग समझ लेते हैं आप लोगों के 10th class के उर्दू बुक का चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है katihuishakh। और ये भी एक तरह का क्या है, अफसाना है, यानी कि कहानी है। और मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो कहानी है katihuishakh, ये बहुत ही खूबसूरत सी कहानी है। कहानी क्या मतलब, ये कहानी एक ज़रिया है वो बात समझाने की जो इस कहानी में समझाने की कोशिश की गई है और जो हमें समझनी है। और उस कहानी को समझकर, उस बात को समझकर वाकई में इस कहानी का नाम दे दिया गया है katihuishakh। मतलब इस कहानी का जो नाम है और ये कहानी दोनों 100% परफेक्टली मैच कर जा रहे हैं। इस कहानी में जो बात समझाने की कोशिश की गई है ना, वो बात समझकर इस कहानी का बहुत ही खूबसूरत नाम दे दिए गए katihuishakh। बहुत ही खूबसूरत नाम है। आप लोगों को अभी नहीं समझ में आ रहा होगा इसका मतलब, अभी तो आप लोगों को जीरो बटा लुल समझ में आ रहा होगा, लेकिन हाँ, अगर आप लोग कहानी को समझ गए और उस बात को समझ गए ना, तो लास्ट में आपको भी लगेगा कि हाँ वाकई में ये जो इसके राइटर है वो इसका नाम दिए है katihuishakh। ठीक है, वो हम लोग कहानी को भी समझेंगे और उस बात को भी समझेंगे। लेकिन ये भी तो जानना ज़रूरी है ना कि इस चैप्टर, इस कहानी के राइटर कौन है, किसने लिखा है। तो देखिए, इस चैप्टर के जो मुसन्निफ़ है वो है qamarjahaan। क्या है? qamarjahaan। qamarjahaan नहीं, qamarjahaan, बड़ी काफ। ठीक है, ये आप लोग ज़रा प्रोनाउंसिएशन पर ध्यान रखिएगा। qamarjahaan। इनकी पैदाइश जो है वो तकरीबन 1951 या फिर 52 ईस्वी में हुई थी। अगर एग्ज़ाम में ऑप्शन में दे दे 1951 तो 1951 मार्क कराइएगा, अगर 52 दे तो 52 मार्क कराइए, दोनों एक साथ कभी नहीं देगा। ठीक है, समस्तीपुर ज़िला के मर्दमखेज़ गांव बुजुर्ग द्वार में इनका क्या हुआ, पैदाइश हुई। इनके वालिद का नाम सैयद अताउल हक था। ठीक है, यानी कि इनके पिताजी का नाम जो था वो सैयद अताउल हक था। और एक बात आप लोगों को जानकर ताजुब होगी कि ये एक क्या है, औरत है, qamarjahaan। ठीक है, इनके खान उनका ख़ानदान इल्म व अदब से दिलचस्पी रखते थे, यानी कि जो इनका ख़ानदान था, परिवार था, ये इल्म व अदब यानी कि एजुकेशन से दिलचस्पी रखते थे, एजुकेशन में ज़्यादा इंटरेस्ट रखते थे और इसीलिए ये भी ज़्यादा फोकस की एजुकेशन पर ही। ठीक है, ये इनकी जो इनिशियल एजुकेशन था, प्रारंभिक शिक्षा 1 2 3 4 8 9 10 11 12 क्लास का, वो अपने पटना, वो अपने गांव में ही की, समस्तीपुर ज़िला के गांव में ही। लेकिन जब वो एमए करना स्टार्ट की, मतलब अपना प्रारंभिक शिक्षा पूरा करने के बाद वो कहाँ आ गई, पटना में आ गई। और पटना यूनिवर्सिटी से ही उन्होंने उर्दू में एमए किया और पीएचडी भी किया। और 1966 ईस्वी से वो अफसाना लिखना शुरू कर दी। कब से? 1966 ईस्वी से। इनकी जो पहली कहानी है, जो पहला अफसाना है, वो है जुनून वफ़ा। क्या नाम है? जुनून वफ़ा। देखिए यही है नाम।
जो उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में ही इसका क्या हो गया, शाई हो गया, प्रकाशित हो गया। आगे देखिए, सुंदरवती महिला कॉलेज भागलपुर के शिबा उर्दू से कैरियर का आगाज़ और तरक्की करके भागलपुर यूनिवर्सिटी, एक मिनट यहाँ पर भागलपुर छूट गया है, भागलपुर यूनिवर्सिटी के सदर शिबा उर्दू बनी। मतलब वो सुंदरवती महिला कॉलेज भागलपुर के जो शिबा उर्दू था, यानी कि उर्दू का डिपार्टमेंट था, उसमें वो अपना कैरियर का आगाज़ की, वहाँ पर वो लेक्चरर बन गई। फिर उन्होंने आगे तरक्की की और तरक्की करके जो भागलपुर यूनिवर्सिटी था उसका सदर शिबा उर्दू बन गई, यानी कि प्रेसिडेंट बन गई, उस डिपार्टमेंट ऑफ उर्दू का जो क्या बन गई, प्रेसिडेंट बन गई। ठीक है, आगे देखिए, इनका तीन अफसानवी मजमुआ है, चारागिर जो कि उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ, अजनबी चेहरे जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रकाशित हुआ, और याद नगर, इसका आप लोगों का कब प्रकाशित हुआ इसका आप लोगों के बुक में नहीं दिया है। ठीक है, तो ये इसका सन भी नहीं पूछेगा कि कब ये प्रकाशित हुआ। आगे देखिए, अफसानवी निगारी के अलावा इन्होंने तनकीद निगारी भी की। तनकीद तनकीद निगारी का मतलब क्या होता है? देखिए, तनकीद का मतलब होता है जो शेर या अफसाना निगार जो है, शायर सॉरी शायर और अफसाना निगार हैं, वो शेर लिख चुके हैं, अफसाना लिख चुके हैं, उनमें क्या गलती है, क्या अच्छाई और बुराई है, इन जांच करना, सर्च करना, ठीक है, उसी को बोला जाता है तनकीद। ठीक है, क्या बोला जाता है? अच्छाई और बुराई का जांच करना। ऐसे किसी इंसान में क्वालिटी होती है जो अच्छाई और बुराई का जांच कर सके। तो ये अफसाना निगार के साथ साथ क्या थी, तनकीद निगारी भी थी, और इन्होंने तनकीदी मजमुए भी क्या किए, प्रकाशित किए, तनकीदी किताब भी प्रकाशित की। और पहला था उस किताब का नाम अख्तर शिरानी की जिनसु जिनसी व रूमानी शायरी, दूसरा है मुअय्यार, तीसरा है कलाम अब्दुल्ला हाफिज़ मशकीपुरी, और चा, चा, चार नंबर जो है वो इनका तनकीदी मजमुआ है हरूफ सॉरी हर्फ आगही। ठीक है, तो ये इनके चार किताब हैं। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों के qamarjahaan के बारे में टोटल जानकारी, उनके बारे में डिटेल्स जो आप लोगों के एग्ज़ाम में अगर पूछ भी दे तो आप लोग छोड़कर नहीं आना है, उसको अच्छे से टिक लगा कर आना है और बता कर आना है। ठीक है, अब हम लोग चलते हैं kati huishakh कहानी की तरफ और देखते हैं ये इतना खूबसूरत कहानी क्यों है। देखिए kati huishakh, इसका चैप्टर नंबर 4 है। देखिए यहाँ पर qamarjahaan की कुछ डिटेल्स दे दिया गया है, उसका मैं क्या कर दी हूँ, मेन मेन पॉइंट यहाँ पर लिख दी हूँ। आगे देखिए, चलिए मैं आप लोगों को अब kati huishakh कहानी बताती हूँ। देखिए इसमें जो qamarjahaan है ना, इस कहानी में एक शख्स की बात कर रही है, एक इंसान है जो रहता तो एक अपने इलाका में ही है, अपने शहर के एक गांव में रहता है, लेकिन उसका क्या रहता है, ऊंचा ऊंचा ख्वाब और ख्याल रहता है, मतलब उसका शौक़ रहता है, वो सपने देखता है कि हम दूसरी दुनिया में जाएं, वहाँ की रंगीन दुनिया को देखें। ठीक है, इसका उस तरह का ख्याल रहता है और वो मतलब इस चीज़ में लालच उसकी आ जाती है कि वो देखे इतनी हरी भरी दुनिया के दूसरी दुनिया में जाकर। और इसी ख्वाब और ख़्याल की लालच में वो एक दिन क्या करता है, अपना वीज़ा भी बनवा लेता है। और वीज़ा बनवा कर वो अपनी मम्मी पापा यानी कि वालिद और वालिदा को क्या कर देता है, बीमारी की हालत में ही छोड़कर जाने लगता है। सोचिए उसके पास कितना जुनून और कितना शौक़ रहता है बाहर की दुनिया देखने का। वो उस इतना लालच में आ गया, इतना जुनून में आ गया रहता है कि अपनी मम्मी पापा को ही बीमारी की हालत में ही छोड़कर जाने लगता है। अपने दोस्त जो उनके करीबी दोस्त थे उनको भी क्या कर देता है, अजनबी कर कर और इस दुनिया मतलब उस इलाके से चला जाता है। और जब इन अपने घर को छोड़ कर जाता है, जैसे ही अपने गांव से निकलता है, स्टेशन पर जाता है, उसके उसको तो लगता है कि उसके शरीर में पंख लग गए हैं। उसको समझ में आता है कि जैसे कि मेंढक कुआं में नहीं रहता है, कुआं से बाहर निकलता है तो वो इतनी बड़ी दुनिया को देखता है तो चौंक जाता है। बिल्कुल उसी तरह वो उसके साथ घटना हो रही थी और वो अपने आप को बहुत ही फ्री महसूस कर रहा था कि हाँ अब हम आज़ाद हो गए, कहीं भी जा सकते हैं। ठीक है, अब वो चला जाता है फ़्लाइट पकड़कर, वो एरोप्लेन में बैठता है। एरोप्लेन में जो एयर होस्टेस होती है, एयर होस्टेस लड़कियां जो क्या करती है, खातिरदारी करती है, तो वो उसके लिए कुछ लेकर आती है। तो उसको लगता है क्या कि वो मेरे लिए ही और मेरे लिए मुस्कुरा मुस्कुरा कर पूछ रही है, वो मेरे लिए ही है। लेकिन वही जो वो एयर होस्टेस रहती है वो दूसरे लोगों के साथ भी वैसे ही खातिरदारी करती है। तो इसको लगता है कि नहीं, ये सभी लोगों के लिए है और ये इसका काम है। फिर वो चला जाता है दूसरी जगह, दूसरी दुनिया में। वहाँ की हर रंगीनियों को देखता है, उसका हर सपना और ख्वाब पूरा होता है। दो तीन साल उधर ही रहता है, लेकिन दो तीन साल के बाद अब उसके दिल में ये बेचैनी और ये घबराहट आने लगती है कि ज़रूर मुझसे कुछ छूटा हुआ है। और यहाँ तक कि उसके जब वहाँ पर दो तीन साल तक रह जाता है, उसके वालिद की यानी कि उनके पिताजी की मौत हो जाती है, इंतकाल हो जाता है, लेकिन वो दिल खोल कर रो भी नहीं पाता है क्योंकि वो वहाँ से आ भी नहीं सकता। ठीक है, अब वहाँ पर क्या करता है, दो तीन साल रहने के बाद हर चीज़ तो देख लेता है, लेकिन तब उसे समझ में आता है कि ये जो दुनिया है वो रोबोट की तरह है। वो अपने दोस्त असद से बोलता है, उसका दोस्त क्या रहता है, उस शख्स का दोस्त असद। ठीक है, देखिए ये कितना अच्छा इस कहानी को पेश किया गया है कि qamarjahan इस कहानी को बता भी दी है और इसमें उस शख्स का नाम भी नहीं बताई है जिसके बारे में ये कहानी लिखी गई है। सिर्फ उस शख्स के दोस्त का नाम क्या हुआ है इसमें लिखा है असद। ठीक है, तो वो क्या करता है, अपने असद दोस्त असद से पूछता है कि यार यहाँ का दुनिया अजीब ही मुझे लग रहा है, यहाँ के लोग रोबोट बन गए हैं क्या? तो बोलता है कि नहीं, उसका दोस्त बोलता है नहीं ऐसा कोई बात नहीं है, बाहर के लोग और शहर के लोग ऐसे ही होते हैं। ठीक है, और वो चला जाता है। लेकिन असद मन ही मन में उसको ये बात समझ में आने लगती है कि वो कुछ वो उसकी कमी महसूस होने लगती है अपने वालिद और वालिदा की और अपने दोस्तों की। ठीक है, मतलब उसे लगता है कि यहाँ के लोग रोबोट बन चुके हैं, शहर के लोग आते हैं, काम सुबह ही काम करने चले जाते हैं और रात को लेट से आते हैं, और रात जब रात को लेट से आते हैं तो उनके बाल बच्चा बीवी वगैरह सब लोग सो गए रहते हैं। वो अपने बाल बीवी से क्या करते हैं, बाल बच्चे और बीवी से अच्छे से बातें भी नहीं कर पाते। उनको हफ्ता महीना हो जाता है अपनी बीवी बच्चों का को शकल को देखे, मतलब इतना वो पैसे की लालच में और पैसों कम पैसे कमाने के लिए वो रोबोट बन चुके हैं, ठीक है। इस तरह की वो सोचता है और वैसा वो दिखाई भी देता है। वहाँ शहर की उसी तरह दुनिया होती है, लोग सिर्फ कमाने में ही ज़्यादा ध्यान देते हैं, पैसे आने चाहिए, ठीक है। तो इस सारी चीज़ें देखता है और उसके बाद ये तय करता है कि अब मैं क्या करूँगा, अपने इलाका जाऊँगा, अपने घर जाऊँगा, ठीक है। तो अब ये ये क्यों हुआ ऐसा? क्योंकि उसके मन में घबराहट आई, उसको एक कमी महसूस हुई अपने वालिद और वालिदा की। वैसे तो उनके वालिद का इंतकाल हो गया था, सिर्फ वालिदा बची थी और उनके दोस्त उनके उसके इलाके में बचे थे। तो वो क्या किया, अपने शहर से दूसरी दुनिया से फिर अपने शहर में आ गया और जैसे ही उसने अपने घर के चौखट पर कदम रखा और देख रहा था कि सब बिल्कुल उसी तरह है जिस तरह वो छोड़कर अपना घर गया था, सब कुछ उसी तरह है। बरगद का पेड़, क्या क्या जिस चीज़ का पेड़ था उसके आंगन में बिल्कुल उसी तरह है, वो भी झूम रहा है, उसकी माँ उसी तरह चारपाई पर बैठकर खांस रही है, उसके दोस्त भी हैं, ठीक है। बस उसे एक चीज़ की कमी महसूस हो रही थी, वो पहले वाला मोह, वो पहला वाला प्यार जो उसे अभी नहीं मिल पा रहा था। उसे लोग समझ ही, उसको पहचान ही नहीं पा रहे थे, उतना अच्छा वो क्या कर रहे थे, अपनापन ही नहीं दिखा पा रहे थे। तो उसे वो एहसास हुआ कि मैं छोड़ कर चला गया था, इसी वजह से ऐसा हुआ है और लोग मुझे अपना नहीं पा रहे हैं। वो चौखट पर खड़ा है और बता रहा है कि मैं आ गया हूँ, लेकिन फिर भी उसकी माँ उसको आ, मतलब देख रही है, टटोलने की कोशिश कर रही है कि हाँ यही मेरा बेटा है, ठीक है। वहाँ के सभी लोग क्या हो गए, इसको भूल चुके थे, ठीक है। अब ये फिर वही वाला अपनापन ढूंढने की कोशिश कर रहा है जो कि इसको कभी नहीं मिल सकता। क्यों? क्योंकि ये छोड़कर चला गया था। तो ये वो जो शख्स है, इस उसको ये बात की एहसास होती है कि जिस तरह पेड़ की शाख को काट कर अलग कर दिया जाता है, जिससे वो पेड़ का शाख फिर उस पेड़ में नहीं जुड़ सकता, बिल्कुल उसी तरह उसे समझ में आ गया कि जिस तरह मैं अपने रिश्तों को काट कर चला गया था, तो रिश्तों को काट कर चले जाने के बाद वो फिर से वो रिश्ता वापस नहीं जुड़ सकता, ठीक है। तो देखिए कितनी खूबसूरत बात कही है, पेड़ के शाख को, टहनियों को काट कर अलग कर दीजिए, वो फिर से आप अगर जोड़ने की कोशिश करेंगे ना तो वो कभी नहीं जुड़ेगी। बिल्कुल उसी तरह रिश्ते अगर एक बार में तोड़ दिया गया ना तो वो फिर से बिल्कुल उसी तरह नहीं जुड़ सकता। सोचिए कितना खूबसूरत सा बात कही गई है और इसीलिए इस कहानी का नाम है katihuishakh, जो कि वो शख्स अपने आप में फील करता है, वो, वो क्या करता है, वो अपने महसूस करता है कि मैं katihuishakh बन गया हूँ, जो कि अलग हो चुका हूँ पेड़ से, अपने फैमिली से, अपने परिवार से। ठीक है, तो ये था कहानी। अब हम लोग समझ लेते हैं इसके क्वेश्चन आंसर को। क्वेश्चन आंसर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से स्टार्ट होता है आप लोगों का क्वेश्चन आंसर। देखिए, मुख्तसर तरीन सवालात, ठीक है, अति लघु उत्तरीय प्रश्न। सबसे पहला सवाल, qamarjahaan की पैदाइश कब हुई? तो qamarjahaan की पैदाइश मैं लिखी दी हूँ, तकरीबन उन्नीस सौ इक्यावन या फिर बावन में हुई, हो गया। दूसरा नंबर सवाल, qamarjahaan के वालिद का नाम क्या है? तो qamarjahaan के वालिद का नाम सैयद अताउल हक है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तीसरा सवाल, qamarjahaan का पैदाइशी ताल्लुक सूबा बिहार के किस ज़िला से है? यानी कि qamarjahaan बिहार में तो पैदा हुआ, लेकिन किस ज़िले में पैदा हुए? तो समस्तीपुर ज़िला के। ठीक है, मैं लिख भी दी हूँ। चार नंबर सवाल, qamarjahaan का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? मतलब qamarjahaan जो है इनका कौन सा कहानी आपके इस सिलेबस में, आपके इस बुक में है? तो कौन सा कहानी अभी आप लोग पढ़े, katihuishakh, तो यही हो गया आंसर। कैसे लिखेंगे? qamarjahaan का अफसाना katihuishakh हमारे निसाब में शामिल है। ठीक है, पाँच नंबर, qamarjahaan किस यूनिवर्सिटी में उस्ताद हैं? तो qamarjahaan भागलपुर यूनिवर्सिटी के क्या है, सदर शोबा उस्ताद है। ठीक है, आगे बढ़िए, मुख्तसर सवालात। देखिए, लघु उत्तरीय प्रश्न यहाँ से स्टार्ट है। ठीक है, पहला सवाल है, qamarjahaan की हालात ज़िंदगी पर पांच जुमले लिखिए। तो ये आप लोग खुद से लिख सकते हैं। qamarjahaan के बारे में हालात ज़िंदगी, वो कब पैदा हुई, इस तरह लिखिएगा। qamarjahaan की पैदाइश तकरीबन उन्नीस सौ इक्यावन बावन ईस्वी में हुई, बिहार के समस्तीपुर ज़िला के मर्दमखेज़ गांव के बुज़ुर्ग द्वार में हुई थी और उनके वालिद का नाम सैयद अताउल हक था। उनका ख़ानदान इल्म अदब अदब से दिलचस्पी रखते थे और वो पढ़ाई अपने वो अपना इब्तदाई तालीम यानी कि प्रारंभिक शिक्षा अपने गाँव में ही पूरा की। फिर उसके बाद वो पटना आ गई और पटना यूनिवर्सिटी से उर्दू में एमए किया और पीएचडी किया। ये सारी चीज़ें आप लोगों को कमर qamarjahaan के बारे में लिख देना है। तो ये आप लोग खुद से भी लिख सकते हैं, ठीक है, बताने की ज़रूरत नहीं है मुझको, मैं सारा चीज़ तो बता चुकी हूँ qamarjahaan कहानी के बारे में। इससे ही रिलेटेड क्वेश्चन आंसर, इससे बाहर कहीं क्वेश्चन आंसर आएगा नहीं आएगा। दूसरा नंबर सवाल है, qamarjahaan की तसानीफ़ की फ़हरिस्त मौजू के एतबार से लिखिए। यानी कि जो qamarjahaan है उन वो कितनी किताबें लिखी, ये लिखना है आप लोगों को। तो कौन कौन सी किताबें लिखी बोलिए, इस तरह लिखिएगा आप लोग। qamarjahaan अफसाना निगार होते हुए भी वो एक तनकीद तनकीद निगार थी, ठीक है। और उन्होंने तीन अफसानवी मजमुए लिखे, तीनों का नाम लिख दीजिएगा। पहला में चारागीर, दूसरा में अजनबी चेहरे और तीसरा में याद नगर। फिर लिखिएगा उन्होंने अफसानवी चार अफसा सॉरी चार तनकीदी मजमुआ लिखे। पहला में अख्तर ये वाला लिख दीजिएगा, दूसरा में ये, तीसरा में ये, चौथा में ये, हो गया क्लियर, यही होगा इसका आंसर। तीसरा नंबर सवाल है, qamarjahan की तालीम व तदरीस के बारे में मुख्तसर बयान करें। मतलब qamarjahan किस तरह उनकी तालीम हासिल हुई, किस किस यूनिवर्सिटी में गई, किस तरह वो अपनी तालीम को प्राप्त किया, ये सारी चीज़ें आप लोगों को लिख लेना है। तो यहाँ से स्टार्ट कीजिएगा। उनकी जो इब्तदाई तालीम थी वो उनकी गांव में ही हो गई। फिर उन्होंने प्रारंभिक सॉरी इब्तदाई तालीम पूरी करके वो पटना आ गई और पटना में उन्होंने यूनिवर्सिटी से, पटना ही यूनिवर्सिटी से उन्होंने उर्दू में एमए और पीएचडी किया और उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी से अफसाना लिखना शुरू किया। इस तरह आप लोग उनकी तालीम व तरबियत के बारे में लिखना है, ठीक है। आगे देखिए चार नंबर सवाल है, उर्दू के किसी पांच अफसाना निगारों के नाम लिखिए। यानी कि उर्दू में पांच अफसाना निगार यानी कि कहानी को लिखने वाले लेखक का नाम लिखना है। तो पहला अफसाना निगार जो अफसाना लिखे थे, अफसाना भाभी जान, उसका लेखक लिख दीजिए। भाभी जान के राइटर कौन है? सुहैल अज़ीम आबादी, वो लिख दीजिएगा एक नंबर में। दूसरा नंबर में लिख दीजिएगा जो अभी मैं तीसरा चैप्टर पढ़ाई थी, क्या था? फ़रार। फ़रार नाम के चैप्टर का राइटर कौन थे बताइए? सैयद मोहम्मद मोहसिन। तो ये दो दूसरे दूसरे हो गए लेखक। तीसरा लेखक का नाम लिख दीजिएगा अभी ये कमर qamarjahan लिख दीजिएगा तीसरा। चौथा लिख दीजिएगा निगार अज़ीम, क्या लिखिएगा? निगार अज़ीम। और पांचवा लिख दीजिएगा शकीला अख्तर। हो गया पाँच नंबर पाँच अफसाना निगारों के नाम, ठीक है। आ, आगे बात आती है तवील सवालात की, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की, यहाँ से स्टार्ट होता है। देखिए, ठीक है, मतलब इसमें अब बड़ा बड़ा आंसर आप लोगों को लिखना है और मैं बोलती हूँ आप लोग खुद से बड़ा बड़ा आंसर बनाकर लिखिएगा, ये नहीं कि छो, छोटा छोटा लिख दे हो गया आंसर। पहला सवाल है, qamarjahan के अफसानों की मौज़ूआत पर रोशनी डालिए। qamarjahan जो अफसाना लिखी है उनके टॉपिक पर क्या डालना है, रोशनी डाल देना, उनके बारे में लिख देना है, उनके अफसाना के बारे में वो कैसे लिखा करती थी, हो गया। लंबा चौड़ा बस लिख देना है आप लोगों को, बात ख़त्म। दूसरा नंबर सवाल है, कहानी का उन्वान katihuishakh क्यों है, वाज़ी करें। बहुत अच्छा, ये तो आप लोग और अच्छा से लिख पाएंगे। सवाल दूसरा नंबर बोल रहा है कि इस जो कहानी का नाम है katihuishakh, ये जो टाइटल है katihuishakh, ये क्यों रखा गया है ये नाम, ठीक है। तो कहानी से ही मालूम चल जा रहा है, आप लोग कहानी तो सुनी, उस तरह आप लोग लिख दीजिएगा katihuishakh इसलिए लिखा गया है क्योंकि जिस तरह पेड़ से शाख कटकर अलग हो जाता है और दोबारा नहीं जुड़ता, उसी तरह रिश्ते भी अगर एक बार में तोड़ दिए जाए तो वो दोबारा से दोबारा नहीं जुड़ती। और इस कहानी में इसी तरह का कुछ लिखा गया है, आप लंबा चौड़ा बनाकर इसमें लिख दीजिएगा क्यों katihuishakh लिखा गया है, ठीक है। आगे देखिए तीन नंबर सवाल, मुहाजिर अदब की इस्तिलाह से आप क्या समझते हैं, क्या ये अफसाना इस ज़ुमरे में है?
मुदल्लिल जवाब दीजिए। देखिए यहाँ पर आप लोगों को मैं बता दे रही हूँ मुहाजिर अदब का मतलब क्या होता है। इसका मतलब होता है कि जो दीगर ज़ुबान होता है, अदर लैंग्वेज होते हैं, उस लैंग्वेज को अपनी ज़ुबान में लाकर शामिल शामिल कर देना, अपनी मदर टंग में क्या करना, शामिल कर कर बोलना मुहाजिर कहलाता है। और इसकी दो शर्तें हैं, दो सूरत है बोलने की। सबसे पहला क्या कीजिए कि आप जो अदर लैंग्वेज है जिसको आप बोलना चाहते हैं, डायरेक्ट उसको उठा कर लाइए और उसका ट्रांसलेशन कर कर बोलिए। या फिर दूसरा सूरत ये है कि उस अदर लैंग्वेज को मुताला कर लीजिए और उसका थॉट और आइडिया वो किस तरह से बोलते हैं, उसके थॉट और आइडिया को समझ लीजिए और उस तरह की से बोलिए। ठीक है, तो ये हो गया मुहाजिर अदब। ठीक है, तो आगे देखिए चार नंबर सवाल, कहानी के मरकज़ी किरदार की ज़हनी व जज्बाती कैफ़ियत को इख्तिसार में लिखिए। मतलब इस कहानी का जो किरदार है वो शख्स जो दूसरी दुनिया में चला गया है अपने परिवार को, अपने गांव को छोड़कर, अपने घर वालों को छोड़कर, उस किरदार के बारे में ज़हनी और जज्बाती कैफ़ियत को लिखना है। मतलब ज़हनी और जज्बाती का मतलब होता है मेंटल और इमोशनल आप लोगों को बातों को लिखना है, उससे आप लोगों को क्या समझ में आता है, क्या सीख मिलती है, ठीक है, उसकी कैफ़ियत के बारे में लिखना है, उस किरदार के बारे में। तो ये हो गया आप लोगों का, ये लास्ट क्वेश्चन था कंप्लीट। तो मुख्तसर तरीन सवालात, मुख्तसर सवालात और तवील सवालात, ये तीनों कंप्लीट होता है और इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 4 कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 5 को स्टार्ट करेंगे और उसको भी अच्छे तरीके से कंप्लीट करेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जितना हो सके अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सके। ठीक है, और चैनल को तो सब्सक्राइब कर कर रखिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ वो आप तक सबसे पहले पहुँचे। ठीक है, तो इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।